दोजार साथ में सबसे छोट हुआ खिलाडी और दोजार जोविस में विजैई टीम के कैप्टन क्या अनुफो करते हैं कि सच बोलों तो जब दोजार साथ में मैं पहली बार टीम में आया था और एक टूर हमने आइरलेंड में किया था जब जहां पर राउल भाई कैप्टन थे फिर उसके बाद हम सीधा अप साउथ अफरीका चले गए वर्ल्ड कप के लिए तो वहां पर वर्ल्ड कप जीत गए तो जब इंडिया आए हम वर्ल्ड कप जीत के तो पूरी मुंबई रास्ते में थे हमें एरपोर्ट से वानकडे स्टेडियम जाने के लिए पाच घंटा लगा तो दो तीन दिन के बाद मैंने रियलाइस किया कि वर्ल्ड कप जीतना काफी आसान है लेकिन उसके बाद उसके वेल्ल कप में मैं एक चीज बड़े कॉंफिडेंट से बोल सकता हूं कि लोगों में काफी डेस्परेशन और बहुत हंगर था जब हम यहां से वेस्ट इंडिस गए काफी मुश्किले थी वहां पर जब हम नियॉक में पेली बार क्रिकेट हो रहा था कभी क्रिकेट वहां प में लियान था कि हम बाबड़ बाबड़ में फाइनल कैसे खिलेंगे तो उससे मतलब ऐसे टीम को कैप्टन सी कैप्टन सी करना भी काफी अच्छा लगता है कि सबका गोल एक है कि कैसे जीतना है और जब हम देखते हैं कि लोगों के चेहरे पर इतनी मुस्कुराठ है और ल हम यह जो ग्रूप है यहां पर इनका हमारा एम यह है कि हम नेक्स जनरेशन को कैसे इंस्पाइर करते जाए जैसे जब रावल भाई और सचिन टेंडूलकर और सोरो गांगुली लक्षमन यह लोग सब खेलते थे तो हम सब उनको देखते थे तो उन्होंने हम सारे लड़को लोगों इंस्पाइर किया है बट हमारा भी एक रिस्मॉंसिबिलिटी है कि जो आगे वाले जनरेशन आएंगे उनको हम कैसे इंस्पाइर कर सकते और यह शायद यह वर्ल्ड कप से I'm sure कि आने वाले पीडी में वो उत्सा बिलकुल रहेगी रही ताप हमेंसे इतने सीरियस सब मैं जितना और इजमार तो आपका कुनबा भी बड़ा था कई नए नए देश जूड़ रहे हैं और क्रिकेट में यह पास सही है कि जो खेलता है वो इतनी महनत करके आता है तो उसको साथ अंदाज नहीं आता है कि मैंने इतना बड़ा काम किये को तो लगातार करते आया है कि देश पर तो प्रभाव होता है लेकिन भारत के क्रिकेट की विश्यस्ता है भारत की क्रिकेट की यात्रा बड़ी सफल रही है उसने अब और खेलों में भी inspiration का काम करना शुरूर की आईजी और खेल के लोग भी सोते हैं cricket में हो सकता है यहां क्यों नहीं हो सकता है यानि यह बहुत बड़ी सेवा आपके माद्दम से हो रही है यह अपने आप और देश को अगर आगे हमें बढ़ाना है हमें सभी खेलों में वो ही spirit पैदा करना है कि दुनिया में हम जंडा गार के आएंगे और मैं देख रहा हूँ आज बेश में और छोटे छोटे गाउं से टालेंट मिल रही है यह टीर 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 से टालेंट मिल रही है पहले तो बड़े शहर बड़ी कलब महीं से आते थे अब ऐसा नहीं आप देखें आपकी टीम में भी आदे से दूर लोग ज़्यादा ऐसे हैं जो छोटे-छोटे स्थान पर साइए यह एक्शुली इस विजय का प्रभाव है और जिसका परणाम हमें लंबे अर्शे तक मिलता है अफगानिस्तान के मिस्टर का बयान था तो बड़ा इंटरस्टिंग बयान था उनको साउथ अफरिकर के साथ लास्ट में खेलने का मोखा मिला यह आत्रा उनके लिए बहुत बड़ी सबलता की आत्रा थी लेकिन उन्होंने क्रेडिट भारत को दी बले अफगानिस्तान की क्रेडिट टीम का यह जो प्रगति है उसका अगर क्रेडिट किसे को जाता है तो भारत के लोगों ने हमारे बच्छों को तयार किया उसके कारव गया है